शेहर से सठे गाउं भाडवास में गंदे पानी की निकासी नहीं होने से यह गंदा पानी स्कूल और गलियों में गुज गया है स्कूल के पीछे बने नाले में सुराग होने के चलते स्कूल में गंदा पानी भर गया है गंदा पानी के कारण स्कूल के बच्चों और ग्रामिनों को भारी परिशानी हो रही है ग्रामिनों ने परिशान हो करके सरपंच और प्रसाशन से शिकायत की लेकिन तब भी समस्य का समधान नहीं हुआ उसके बाद ग्रामेणों ने कहा कि प्रसाशन गाओं में बिमारी फैलने का इंतजार कर रहा है वही इस पूरे मामले में सरपंच ने कहा कि गंदे पानी की निकासी के लिए प्रसाशन को कई बार शिकायत की जा चुकी है कि याहो तो उसके लिए तो मान जोगा पांत पांत अलाक रुपिया अभी इसकी सफाई के लिए दिया है तो जब तक पानी का निकास ना हो कहीं डालने का तब तक में काम कैसे करूं करूं